फार्मेसी में चलने वाले सबसे पॉपुलर Course के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में, D Pharma. जी हाँ, डिप्लोमा इन फार्मेसी की कंप्लीट Course डिटेल के बारे में बात करेंगे कि सर डिप्लोमा में हमें कौन-कौन से सब्जेक्ट पढ़ने पड़ते हैं और इसका एग्जामिनेशन पैटर्न कैसा रहता है। और लास्ट में जो स्टूडेंट है पीसीआई यानी कि फार्मेसी काउंसिलिंग ऑफ इंडिया, जो कि आपका D pharma B pharma organise करती है, मतलब कि आपका जो syllabus कौन डिसाइड करता है, PCI pharmacy counselling of India जो है वो डिसाइड करता है। और आप जब D Pharma करके पास आउट हो जाएंगे तो है वो भी आपको पीसीआई ही प्रोवाइड करवाती है। तो अकॉर्डिंग टू ई आर 2020 यानी कि 2020 में आपका syllabus जब चेंज हुआ तो उसके अकॉर्डिंग काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो चेंज हो गई, मतलब कि आपका मीनवाइल syllabus जो है वो भी चेंज हुआ और इसका एग्जामिनेशन पैटर्न जो है वो भी चेंज हुआ। और लास्ट में आपको बताना चाहूँगा कि सर इसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट जो है वो हमें पढ़ने पड़ेंगे। और ब्रीफली अगर मैं बात करूं एज ए स्टूडेंट की, मैं अगर बात करूं तो स्टूडेंट के मन में एक ही सवाल आता है कि सर डिप्लोमा कैसा है, इजी है या हार्ड है, किस हिसाब से रहेगा। तो मेन वाइल मैं आपको सब्जेक्ट वाइज थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दूंगा कि क्या-क्या कुछ-कुछ आपको पढ़ना पड़ेगा। तो पहला यहाँ पे आता है देखिए D Pharma 1st year का जो आपका syllabus रहता है ना, कौन सा D Pharma आपका 1st year का जो syllabus है इसके बारे में आपको बताऊंगा। तो पहला ही पहला सब्जेक्ट आप देख पा रहे हैं, सब्जेक्ट का नाम और यहाँ पे कितने थ्योरी प्रैक्टिकल क्लासेस लगने वाली है। तो पहला कौन सा है आपका फार्मास्यूटिक्स, है ना, क्या है नाम, फार्मास्यूटिक्स थ्योरी जिसको हम बोलेंगे, और एज वेल आपका इसका प्रैक्टिकल भी चलेगा। सूटिक्स का मतलब क्या है, इसमें आप सभी जो है वो टेबलेट कैसे बनेगी, टेबलेट कैप्सूल कैसे बनेगा, है ना, सस्पेंशन कैसे बनेगा, इमल्सन कैसे बनेगा, जो सारी प्रिपरेशन आप देखते हैं, डोजेस फॉर्म देखते हैं, उनको बनाने का प्रोसेस जो है मीन वाइल मैं शॉर्ट में आपको बता रहा हूं, वो सारा आप फार्मास्यूटिक्स सब्जेक्ट में पढ़ेंगे। सिंपल सी बात है। अब ये कैसे बनेगा, आप थ्योरी भी पढ़ेंगे तो इसका प्रैक्टिकल भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये सब्जेक्ट आपका थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों में चलेगा। नेक्स्ट मैं बात करता हूं आपको, जैसा कि आप जानते हैं जितने भी आप ड्रग मेडिसिन पढ़ने वाले हैं, आफ्टर that जितने भी मेडिसिन आप सेल करने वाले हैं, तो उसके पीछे की जो केमिस्ट्री है यानी कि फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री, ठीक है, पुराने syllabus में केमिस्ट्री के दो पार्ट थे, एक 1st year में सेकंड ईयर से, उसमें फार्मास्यूटिकल आपकी केमिस्ट्री थ्योरी और केमिस्ट्री प्रैक्टिकल जो है वो एक ही साल में दे रखा है, यानी कि 1st year में ही आपको केमिस्ट्री पढ़नी है, जिसमें कि आपका इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक लगभग लगभग मिक्स करके दे दिया गया है, ठीक है। तो सेकंड आपका मेजर जो सब्जेक्ट रहने वाला है वो फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री है, जिसमें कि आपका थ्योरी और प्रैक्टिकल एज वेल दोनों ही चलेगा, ठीक है जी, यहां तक हम समझ लिए। नेक्स्ट आता है सर आपका सब्जेक्ट जो है वो फार्माकोग्नोसी। कौन सा है, फार्माकोग्नोसी, है ना। केमिस्ट्री मैंने आपको बता दिया, जितने भी आपके, अ, जो, अ, मतलब केमिकल रिलेटेड है ना, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री हो गई आपकी, है ना, डेंटल प्रोडक्ट हो गए, हेमेटेनिक्स हो गए, ये सारे आप यहाँ पे पढ़ेंगे, ठीक है जी। नेक्स्ट आपका सब्जेक्ट आता है फार्माकोग्नोसी। कोग्नोसी मतलब जितने भी आपके मेडिसिनल प्लांट है ना, जितने भी आपके मेडिसिनल प्लांट है ना, डिजिटलिस हो गया आपका, सेना हो गया, ये सारे कैटेगरी वाइज आपको पढ़ने हैं, पूरा डिटेल में थ्योरी प्लस आपका प्रैक्टिकल भी इसका रहने वाला है। तो तीसरा आपका मेजर सब्जेक्ट है फार्माकोग्नोसी।
नेक्स्ट हम बात करते हैं, आपका नेक्स्ट सब्जेक्ट आता है ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी, मतलब एचएपी जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। मतलब कि आप जो भी मेडिसिन वगैरह पढ़ने वाले हैं वो किस पे पढ़ने वाले हैं, ह्यूमन बॉडी पे पढ़ने वाले हैं। तो इंसान की जो बॉडी की संरचना है, जो एनाटॉमी है, जो फिजियोलॉजी है, वो आपको पता होनी चाहिए। तो ट्वेल्थ में जो बायोलॉजी लेके आए हैं उनके लिए तो बहुत ही ईजी हो जाता है इसमें। तो इसका भी आपका theory as well as practical जो है वो रहने वाला है, ठीक है जी। तो यहाँ तक आपके सारे सब्जेक्ट जो है वो हो गए। और लास्ट में आपका सब्जेक्ट आता है सोशल फार्मेसी, और यही सब्जेक्ट जो है न्यू syllabus यानी कि ई आर ट्वेंटी ट्वेंटी से जुड़ गया है। लगभग वही syllabus है, बट थोड़ा सा चेंजिंग जो है हर बार देखने को मिलता है। तो सोशल फार्मेसी का आपका थ्योरी और प्रैक्टिकल जो है वो देखने को मिलेगा। सोशल मतलब आप नाम से ही जानते हैं, जिसमें कि आपकी जितने भी गवर्नमेंट की एक्टिविटी है, टीवी प्रोग्राम है, मास्क कौन किन के होते हैं, वैक्सीन क्या है, मतलब सोशल एक्टिविटी जितने भी है आपकी वो सारी की सारी इसमें theory as well as practical जो है आपको समझाएगा। ये तो हो गया आपका फ़र्स्ट ईयर का पोर्शन। अब बात आती है सर ये फ़र्स्ट ईयर में हमें ये सब्जेक्ट तो पता चल गए, अब एग्जामिनेशन पैटर्न कुछ किस, किस हिसाब से रहता है। तो सिंपल सी बात है, जैसा कि मैंने आपको बताया यहाँ पे हर सब्जेक्ट में, ठीक है, जैसे मैं फार्मास्यूटिक्स की बात कर रहा हूँ, ठीक है, फार्मास्यूटिक्स की मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपका 80 नंबर का आपका जो है वो थ्योरी पोर्शन रहता है मेन एग्जाम का, और यहाँ पे 20 मार्क्स जो है आपके इंटरनल एग्जामिनेशन के होते हैं, मतलब आपके सेशनल वगैरह होते हैं, ठीक है, तीन सेशनल कंडक्ट होते हैं। तो मीन वाइल कितना हो गया आपका 100 मार्क्स का जो ये आपका पेपर हो गया। ये तो हो गई थ्योरी की बात। सर प्रैक्टिकल की मैं बात करूँ तो सेम एज इट इज चलता है, 80 नंबर का आपका प्रैक्टिकल मेन एग्जाम का होता है और 20 मार्क्स का आपका इंटरनल जो है प्रैक्टिकल होता है। कितने हो गए आपके 100 मार्क्स के क्वेश्चन हो गए। तो इस हिसाब से आपके पर सब्जेक्ट का जो है आपका 200 नंबर का वेटेज जो है वो रहने वाला है। सिंपल सी बात है, ये बेस नंबर, ये बेस नंबर जो है आप जिस कॉलेज से कर रहे हैं इंटरनल उनके हिसाब से रहेगा, और ये जो है आपका मेन एग्जामिनेशन का पैटर्न रहेगा। और यही सारी चीज़ें जो है यहाँ पे लिखी हुई है as per according to official pdf की बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये तो ये सारा syllabus है, आप डिटेल में इसको चेक कर सकते हैं। इसकी pdf की लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। नेक्स्ट हम चलते हैं D Pharma सेकंड ईयर के Course सब्जेक्ट के बारे में बात करते हैं। D Pharma सेकंड ईयर की। सर सेकंड ईयर में हमें क्या कुछ सब्जेक्ट पढ़ने वाले हैं, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं पहला ही सब्जेक्ट आपका आ रहा है फार्माकोलॉजी, है ना। फार्माकोलॉजी जैसा सब्जेक्ट आप सभी जानते हैं, सारे नर्सिंग है, फार्मेसी है, डॉक्टर सभी पढ़ते हैं, बट लेवल के हिसाब से, मतलब डिप्लोमा वालों को उस लेवल के हिसाब से पढ़ाया जाता है, बी फार्म को उस लेवल के हिसाब से, नर्सिंग को उस हिसाब से, और एमबीबीएस को उस हिसाब से। तो फार्माकोलॉजी आपका theory as well as practical दोनों ही यहाँ पे चलने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट आपका सब्जेक्ट आता है कम्युनिटी फार्मेसी एंड मैनेजमेंट, ये भी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, और ये सब्जेक्ट जो है वो आप इस बार जो है आप नया देख रहे हैं। मीन वाइल अगर आप देखेंगे पिछली बार जो है पिछला जो syllabus था जो पिछले कई सालों से चला रहा है, वहां पे डीएसबीएम करके आपका syllabus था, ठीक है। तो यहाँ पे कम्युनिटी फार्मेसी और मैनेजमेंट को इंक्लूड कर दिया गया है, ठीक है। और तीसरा आपका सब्जेक्ट आता है बायोकेमिस्ट्री। क्या है? बायोकेमिस्ट्री एंड क्लिनिकल पैथोलॉजी, ठीक है जी। इस सब्जेक्ट में आपका theory as well as practical दोनों ही चलने वाला है, biochemistry clinical and biochemistry pathology practical जो है आपका चलने वाला है, ठीक है जी।
नेक्स्ट आपका सब्जेक्ट आता है फार्माकोथेरेप्यूटिक्स, है ना। इसका भी आपका theory as well as practical दोनों ही चलने वाला है। फार्माकोथेरेप्यूटिक्स करके इसका जो है आपका रहने वाला है। सिंपल सी बात है, जितने भी आपकी कम्युनिटी रिलेटेड जो हॉस्पिटल मैनेजमेंट रहेगा उस हिसाब से रहेगा। बायोकेमिस्ट्री में आप सभी जानते हैं प्रोटीन आपका, कार्बोहाइड्रेट, वसा, वो सारा सब कुछ आपको पढ़ना पड़ेगा। फार्माकोथेरेप्यूटिक्स में आपको थेरेप्यूटिक्स रिगार्डिंग जो भी एक्टिविटी रहेगी उसके बारे में हम बात करेंगे। और नेक्स्ट हम बात करते हैं देखिए हॉस्पिटल एंड क्लिनिकल फार्मेसी, है ना। मीन वाइल जो है आपका जो D Pharma आप करेंगे, है ना, उसके बाद में अगर आप हॉस्पिटल फार्मेसी लगते हैं, क्लिनिकल फार्मासिस्ट की प्रैक्टिस के बारे में ये सब्जेक्ट है, ठीक है। तो आपका फार्मा थेरेप्यूटिक्स का थ्योरी प्रैक्टिकल दोनों चलेगा। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हॉस्पिटल एंड क्लिनिकल में भी आपका theory as well as practical चलने वाला है। लास्ट एक सब्जेक्ट आपको मिलेगा फार्मेसी लॉ एंड एथिक्स, जो कि पुराने syllabus में फार्मास्यूटिकल जूरिस्प्रूडेंस हम नाम के जानते थे। तो लगभग लगभग सिमिलर वही syllabus है, वही कुछ पैटर्न है, थोड़ा कुछ पैटर्न जो है यहाँ पे चेंज मिलेगा। मतलब कि जितना भी आपका लॉ एंड ऑर्डर है ना, मतलब कि अगर आप जो है रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट दवा की दुकान पे नहीं है तो क्या सज़ा है, रजिस्ट्रेशन फार्मेसी लेने के लिए कौन-कौन से फॉर्म लगते हैं, कैसे अप्लाई करना है, वो सारा सब कुछ एथिक्स रूल्स रेगुलेशन के रिगार्डिंग ये प्रोसेस यहाँ पे लिखे हुए हैं, ठीक है जी। यहाँ तक तो बात हो गई कि सर सब्जेक्ट जितने भी हैं वो तो हमने ब्रीफली इंट्रोड्यूस कर लिया कि भाई ये ये सब्जेक्ट जो है आपको डिप्लोमा इन फार्मेसी में पढ़ने पड़ते हैं अकॉर्डिंग टू ई आर 2020, यानी कि न्यू syllabus के अकॉर्डिंग, जो कि 2021 से लागू हो गया था। अब यहाँ पे सबसे मेन इंपॉर्टेंट है सर 2023 के बाद जो है डिप्लोमा इन फार्मेसी में आप चेंजेस जो है वो क्या बता रहे हैं। तो मेन जो सबसे बड़ा चेंज है जो पिछले साल काफ़ी सारी अपडेट के बारे में हमने बात की थी वो है आपका एग्जिट एग्जाम। मतलब कि यही है, जैसा कि आप सभी जानते हैं कोई चीज़ जितनी पॉपुलर होती है तो उसके रिगार्डिंग काफ़ी कुछ जो है चीज़ें अनलीगल भी चलती है। मतलब कि D pharma diploma in pharmacy घर पे बैठे करते हैं लोग, काफ़ी सारे ऐसे कॉलेजेस हैं, ऐसे स्टूडेंट भी हैं, तो उनके लिए जब पीसीआई ने क्या कर लिया है कि यहाँ पे आपका जैसे ही आप D pharma B diploma in pharmacy first year और सेकंड ईयर पास आउट कर लेंगे तो आपको डायरेक्टली जो है लाइसेंस के लिए अप्लाई नहीं करना है, पहले आपको एग्जिट एग्जाम देना है, ठीक है। और एग्जिट एग्जाम कब क्या कुछ क्या रहने वाला है वो सारी अपडेट आपको इसी साल सारी मिल जाएगी। जैसे जैसे कोई अपडेट आती है मैं कंप्लीट डिटेल में बात करूंगा। अभी के लिए लेटेस्ट यही है कि एग्जिट एग्जाम होने ही वाला है, अब कब होगा क्या होगा वो सारी अपडेट आपको मिलेगी। तो सिंपल सी बात है, आपने D pharma first year clear कर लिया, सेकंड ईयर क्लियर कर लिया, तो सीधा ही आप लाइसेंस के लिए अप्लाई नहीं कर सकते, आपको एग्जिट एग्जाम देना ही पड़ेगा और एग्जिट एग्जाम देने के बाद ही आप जो है आपके रजिस्ट्रेशन लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो जो भी स्टूडेंट 2023 में डिप्लोमा करने का सोच रहे हैं वो ये चीज़ ज़रूर ध्यान में रखें, क्योंकि 2022 के बाद जो है गैजेट भी बन चुका था, तो एग्जिट एग्जाम से रिगार्डिंग भी आपका नोटिफिकेशन बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा। मतलब कि आपको एग्जिट एग्जाम देना ही पड़ेगा। मतलब 2023 में जो एडमिशन ले रहे हैं उनको तो देना ही देना है, तो भैया ध्यान रखना एग्जिट एग्जाम दे के ही आपको रजिस्ट्रेशन मिलेगा। अब एग्जिट एग्जाम से रिगार्डिंग क्या कुछ अपडेट आने वाली है, क्या कुछ रहने वाला है, ये सारी इंपॉर्टेंट अपडेट आपको मिलती है हमारे चैनल, क्योंकि आप जानते हैं फार्मा रिगार्डिंग जितने भी आपके notification update, news update, vacancy update, video lecture, study regarding सब कुछ मिलता है आपको हमारे चैनल Amar Sayar Academy. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब बात आती है सर डिप्लोमा में कौन-कौन सी बुक्स को रिकमेंड करें, तो स्क्रीन पे आपको वीडियो दिख रहा है जिसमें कि मैंने डिप्लोमा के लिए आप नॉर्मली कौन-कौन सी बुक्स मंगा सकते हैं वो आप वीडियो चेक कर सकते हैं, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ लिंक्स हैं जिससे कि आप उन बुक्स को भी देख सकते हैं, आपको सही लग रही है तो वो भी आप मंगा सकते हैं। कैसा लगा इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को ऐसे ही informative pharmaceutical update, news update, vacancy update, video lectures के लिए। Keep watching, stay tuned.